दोस्तों, आपकी राशिफल चैनल में आपका हार्देक अभिनंदन है, आपको आज का पंचांग विस्तार से जानने को मिलेगा, अब आज का संपूर्ण पंचांग हम जानेंगे, इससे पहले हम सभी मिलतर एक बारुन सभी, लोगों को शुपकामनाई देते हैं, जिनका आज जनम दिन है, आपको जनम दिन की हार्देक शुपकामनाई भगवान करे, शनी देव की कृपा से आपकी जीवन की सारी बाधाउं का साथ ही जिनका आज म्यारेज एनिवसरी है, उन्हें भी म्यारेज एनिवसरी की हार्देक शुपकामनाई भगवान आपको शिव और माता पार्वती की तरह आप लोगों की जोड़ी बनी रहे, अब साथ में जो लोग इस पंचांग को देख रहे हैं, यानि कि आप लोगों 15 सितंबर दो हजार चौबीस पंचांग से जानिये परिवर्तिनी एकादशी व्रत के पारण का समय और रवी प्रदोश व्रत के पूजा का शुब महूर्त। दिन परिवर्तिनी एकादशी के व्रत का पारण सुबस 6 बज़ कर 6 मिनट से लेकर 8 बज़ कर 34 मिनट तक रहेगा। इस दिन रवी प्रदोश व्रत का महूर्त शाम 6 बज़ के 20 मिनट से लेकर रात 8 बज़े तक रहेगा। आईए जाने आज का पूरा पंचांग। आज का पंचांग 15 सितंबर 2024 समवत पिंगला विक्रम समवत 2021 माहभाद्रपद शुक्ल पक्ष तिथी द्वादशी शाम के 6 बज़ के 14 मिनट तक फिर त्रयोदशी व्रतेकादशी पारण दिवस रविवार अभिजीद सुबह के 11 बज के 33 मिनट से 2 पहर के 12 बज के 24 मिनट दो विजय महुर्थ दो पहर के 2 बज के 22 मिनट से 2 पहर के 3 बज के 22 मिनट तक 3 गोधुली मुहूर्थ शाम के 6 बज़ के 22 मिनट से शाम के 7 बज़ के 21 मिनट तक 4 ग्रम मुहूर्थ 4 बज़ के 5 मिनट एम से सुबह के 5 बज़ के 1 मिनट तक 5 अमरित काल सुबह के 6 बज़ के 4 मिनट से 07.53 अम तक शे निशीत काल महूर्त रातरी 11 बचके 50 मिनट से 12 बचके 20 मिनट तक रात संध्या पूजन शाम के 6 बचके 20 मिनट से शाम के 7 बचके 8 मिनट तक दिशाशूर पश्चन दिशा इस दिशा में यात्रा से बचें दिशाशूल के दिन उस दिशा की यात्रा करने से बच्चते हैं यदि आवश्यक है तो एक दिन पहले प्रस्थान निकाल कर फिर उसको लेकर यात्रा करें अशुब महूर्त रहुकाल सानकाल साधे 4 बजे से 06 बजे तक क्या करें मासिक भाद्रपद माहशुक्ल पक्ष द्वादशी तिथी है आज एकादशी का पारण है भगवान विश्नु पालन करता है वो संकतों का नाश करते हैं किसी भी कार्या के निर्विधन रूप से पूर्ण करने वाले भगवान कृष्ण है एकादशी महान व्रत का पारण नियम पूर्वक करना होता है व्रत पारण में विश्नु जी के साथ माता लक्ष्मी जी की भी उपासना की जाती है एकादशी व्रत सभी लोग रख सकते हैं विश्नु जी को तुलसी दल का भोग लगाएं मीठा, जल, अन्नव वस्त्र का दान करें कुछ संत निराजल व्रत रख कर आज पारण करते हैं आज रविवार है श्री आदित्यहदे स्तोत्र का शून्य तीन पाठ करें आज आपका भुजन पलाहारी हो कोई बड़ा धार में कनुष्ठान कराएं श्री कनकधारा स्तोत्र का पाठ भी करें क्या ना करें आज असत्य मत बोलें दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके हमको जरूर बताएं वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लगातार ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए बेल आईकन को भी प्रस कर नोटिफिकेशन आन कर ले आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद